लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने एक्सपोनेंशियल फंक्शन के बारे में बात की थी, a power x, y equals a power x के बारे में। और इस लेक्चर में कुछ कुछ सिमिलर, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी वाला चीज़, यानी जैसे कॉस और साइन फंक्शन है वैसे ही हमारा एक्सपोनेंशियल और Logarithmic function है। ठीक है, तो Logarithm शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ कहता हूँ कि x टाइम्स x क्या होता है। तो आप जवाब देंगे, आसान सा है कि x power one plus one is x square. ठीक है, दूसरा सवाल मैं पूछता हूँ कि <clears throat> फाइव स्क्वायर क्या होता है, तो आप कहेंगे five time five twenty five. ठीक है, तो ये दो चीज़ मुझे मिल गया। अब लॉग की इंपॉर्टेंस यहाँ पे क्या आती है? लॉग कहता क्या है कि लॉग का सवाल ये हुआ कि फाइव पावर कितना इक्वल्स टू ट्वेंटी फाइव। ठीक है, फाइव पावर कितना is equals to twenty five, five power कितना is equals to twenty five. अगर आपको <clears throat> फाइव का रट्टा किया है आपने कि two square four square five square करके रट लिया है आपने, तो आप बता सकते हैं कि five power two is twenty five. But logarithm में आपको सिर्फ ऐसे नंबर्स ही नहीं रहेंगे, फाइव पावर थर्टी सिक्स भी हो सकता है। अब उसको कैसे आप देखेंगे? तो मतलब five power thirty six is equals to something something दिया रहेगा, और यहाँ पे मुझे x है और x हो सकता है कि फिफ्टी का भी हो इस नंबर के पास। मैंने इस नंबर नहीं लिखा है, सपोज एक अननोन का फिफ्टी आ रहा है यहाँ पे, तो आप कैसे समझेंगे? सारे नंबर्स तो आपको याद नहीं है। तो Logarithm इसको किस तरीके से बड़ी बहुत आसान तरीके से इसको लिखता है कि लॉग ऑफ, अब क्या होता है कि ये ये जो है ना पर्टिकुलर चीज़ जो यहाँ पे बे, ये जो है ना ये बेस बन जाता है, यानी फाइव लिख देंगे यहाँ पे इस तरीके से, और इसको जो है ना ये ये पर्टिकुलर चीज़ x बन जाता है, तो ये 25 हो गया, और जो x है वो एक्चुअली y हो जाता है, y। तो अगर मैं थोड़ा सा इनफॉर्मली जाऊं, इनफॉर्मली, तो लॉग को लिखने का तरीका इस तरह होता है कि मान लीजिए मैं 5 पावर x लिखूं और 25 लिखूं, तो मैं इस तरीके से अगर मैं कहूं कि ऐसा रहेगा कुछ, यानी ये बेस है और ये उसका क्या हो गया <clears throat> बेसिकली इस तरीके का लॉग रहता है। तो ये बेस हो गया और ये x, ये x हो गया, और ये पर्टिकुलर चीज़ बाहर आ जाता है, ठीक है, और वो y में लिख सकते हैं हम। तो इस तरीके से हमने लिख दिया, ठीक है। या फिर यहाँ पे अगर x मैंने दे ही दिया है तो मैं इसको x ही लिख देता हूँ, रिप्रेजेंट कर देता हूँ। वैसे हम जनरली जो है ना y is equals to log x लिखते हैं, तो अभी मैं इसको इनफॉर्मली समझा रहा हूँ आपको। तो बेसिकली क्या होता है, फिर ये स्टेप कैसे आगे बढ़ेगा, log five five square is equals to x।
अब एक एक प्रॉपर्टी आपको पता है कि ये वाला जो है ना log of log of a power b या फिर ए पावर एन जो होता है वो होता है एन लॉग ए ठीक है? तो जब हम बेसिकली Logarithm function पढ़ रहे हैं हम इसमें तो इसमें ये चीज़ ज़रूरी नहीं है ये प्रॉपर्टी बताना, क्योंकि फ़ंक्शन का ग्राफ और domain हम देखना चाहते हैं। बट फिर भी एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि Logarithm क्या होता है। तो ये होता है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे? टू लॉग फाइव और ये फाइव हो जाएगा। तो ये वैल्यू आपको क्या देगा? एक्चुअली क्या होता है Logarithm के अंदर में बेस और ये वाला नंबर सेम हो जाए, यानी लॉग एन एन हो जाए तो वो होता है वन। तो ये हो गया वन तो two times one is equals to x. तो x क्या हो गया? टू। तो मुझे इसकी पावर पता चल गई। ऐसे ही आप अगर पूछ सकते हैं two power x is equals to thirty two, ठीक है। और इसको कैसे हम लिखेंगे? मैंने बताया था इसको मैं बेस बोलूँगा, इसको इस तरीके से समझ लें, ऐसे बना लो आप। तो क्या हो गया? लॉग बेस टू और ये नंबर चला जाएगा बत्तीस इज इक्वल्स टू ये चला जाएगा बाहर, ठीक है। इसको हमने एकदम ही बाहर कर दिया तो ये x हो जाएगा। अब 32 को आप 2 को टर्म में कैसे लिखोगे? तो 32 को जरा वो वो करो, आ, आ, या फिर आप कुछ और भी कर सकते हो। मान लिया टू पावर टू होता है फोर, फोर टाइम्स टू होता है eight times two sixteen, sixteen times two तो टू पावर फाइव हो जाएगा। तो log base two two power five is x, ठीक है। तो फाइव ये इधर चला आएगा, फाइव लॉग टू और ये वाला number two is equals to x, ये क्या हो जाएगा वन, तो x is equals to five. ये हो गया हमारा रिप्रेजेंटेशन। तो मुझे बेसिकली इस x की वैल्यू पता चल गई कि क्या होगा। तो इस तरीके से हम Logarithm को समझते हैं। तो अब जो है ना हम फॉर्मल तरीके से समझेंगे Logarithm को। मैं बेसिकली Logarithm function पढ़ा रहा हूँ और इसके अंदर में बेसिकली थोड़ा सा Logarithm का भी इंट्रोडक्शन दे दिया है मैंने, और साथ साथ हम ऐसे बोलेंगे कि y is equals to log x, ये रिप्रेजेंट करता है Logarithmic function को, और बेस जो होगा वो a होगा। आप आसानी के लिए बेस b भी रख सकते हैं, ऐसे अच्छा लगता है बोलने का। और इसको रीड कैसे करेंगे, ऐसे आप अपने नोटबुक में ले ले। बहुत सारे बच्चे Logarithm में बड़े परेशान हो जाते हैं कि क्या होता है Logarithm. तो लॉग ऐसे पढ़िए कि log x to the base a, इसको ऐसे पढ़ेंगे, log x to the base a, इस तरीके से हम कहेंगे।
ठीक। और भी बहुत सारे रिप्रेजेंटेशन है कहने का, हम तो नॉर्मल भाषा में ऐसे ही कहते हैं और ऐसे ही कहना भी चाहिए। और इसको हम एफ ऑफ एक्स यानी as a function of x लेते हैं। तो जब भी हम कोई फंक्शन लिखते हैं तो उसका डेफिनेशन ज़रूरी होता है, उसके बारे में बताना, क्योंकि mathematics is all about definition. उनके पास कोई प्रिंसिपल नहीं है कि हाँ ये साइंटिस्ट है और ये बोल के गए हैं और यही वैलिड होगा। उनके पास डेफिनेशन है और डेफिनेशन ही उनका टूल है। तो ए क्या होगा, ए जो है ना ग्रेटर देन ज़ीरो होता है और ए नॉट इक्वल्स वन होता है। तो आप हमसे प्रश्न कर सकते हैं कि a greater than zero, a not equals और a not equals to one. तो <clears throat> आप जब मुझसे मुझसे ये सवाल करेंगे तो आपके अंदर ए, मतलब आपके अंदर एक ए, मेरे ए, मेरे प्रति एक ए, दुश्मनी का भाव आ जाएगा। दुश्मनी का भाव इसलिए आएगा कि कैसा टीचर है ये, इसको इतना नहीं पता है कि जब तू ग्रेटर देन ज़ीरो बोल रहा है और नॉट इक्वल्स टू वन बोल रहा है तो तू उससे अच्छा तू ए ग्रेटर देन वन बोल, आप बोल सकते हैं सर, ठीक है। तो ए ग्रेटर देन वन बोल, तो मेरे पास एक रीजनिंग है। रीजनिंग ये है कि ए रियल नंबर है पहला, ठीक है, एक रियल नंबर है। दूसरा रीजनिंग क्या है कि मेरे पास एक प्रॉपर्टी है जिसमें मुझे ज़ीरो टू वन, ठीक है, और मैं कह रहा हूँ ज़ीरो नॉट इंक्लूडेड, इक्वल तो नहीं लिखा है मैंने, तो not included, one not included. और एक और चीज़, आप मेरे तरह इस तरह नहीं बनाओ, आप इस तरह गोल बना लो ये वैकेंसी। मैं तो खूबसूरती के लिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कोई और इक्विपमेंट नहीं है इसको खूबसूरत बनाने के लिए। तो अभी जो है ना zero to one, zero not included, one not included, ठीक है। अब मैं क्या कहूँगा, there is a property called denseness property, denseness property of a real number. कहता क्या है कि between any two real number you can find infinite numbers of real numbers, यानी जीरो और वन के बीच में इनफाइनाइट रियल नंबर पॉसिबल्स हैं, ठीक है। तो zero point zero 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 one, zero point nine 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 up to n, इस तरीके का पॉसिबल है। तो मैं ये रीजनिंग दे सकता हूँ कि मैंने इसीलिए इस तरह से इसको रिप्रेजेंट किया है। हम ऐसे ए ग्रेटर देन वन नहीं बोल सकते क्योंकि इसमें से भी कुछ वैल्यूज पॉसिबल है। मैं हाफ ले लूँ तो ए हाफ हो सकता है, ए वन बाई थ्री हो सकता है, ए वन बाई टू हो सकता है, A one by root two हो सकता है, ठीक है। और तो ये हमारा एक, एक ए को डिफाइन करने का तरीका है। और ए क्या है, बेस है। ए क्या है, बेस, इसको बेस कहते हैं। वो नीचे होता है इसलिए बेस कहते हैं और कुछ नहीं। और x क्या है, तो x एक रियल नंबर है, वो तो ठीक है, लेकिन नेक्स्ट क्या है कि <coughs> X के बारे में आप बताइए, क्योंकि हम किसी भी चीज़ को डिफाइन करते हैं ना तो x क्या है? ग्रेटर देन ज़ीरो है, यानी x positive है। इससे क्या क्या हमको कंक्लूजन मिलता है, इससे क्या क्या हमको कंक्लूजन्स मिलते हैं। ये हमने कुछ लिख दिया, कुछ लिख दिया। Mathematics में ये होता है कि जब आप लिख देते हैं तो उस पर बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। आपने कैसे लिखा, ठीक है, आपको क्या जानकारी थी, आप क्या समझ रहे हैं जो लिखा, ये सब सारी चीज़ें। तो x greater than zero जब हम लिखें तो इससे क्या क्या कंक्लूजन्स निकलते हैं बाहर। इससे ये पता चलता है कि log of any negative number is not defined. ठीक है, क्या सिर्फ नेगेटिव नंबर not defined? नहीं, ग्रेटर देन ज़ीरो है, यानी x zero भी नहीं हो सकता। Zero and negative number is not defined. इसको हम ग्राफिकली भी देखेंगे कि जब ज़ीरो के पास आना चा, चाहता है ग्राफ, तो वहाँ पे मतलब ज़ीरो के पास जब आप कर्व लेके जाइएगा तो वो माइनस इन्फिनिटी की तरफ चला जाएगा वाई आपका। वो हम ग्राफिकली देखेंगे, उसके ऊपर आप सोचिए मत। तो ये चीज़ एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन मुझे मिलता है कि x जो है हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। और एक और ख़ास बात, ये जो एक रिलेशन है हमारे पास, इस रिलेशन के बारे में अब चर्चा करते हैं। ये इक्वलेंट है x is equals to a power y के, ठीक है। ये एक तरीके का आप देखिएगा तो वो जो हमने y is equals to a power x पढ़ा था, तो वो आपका क्या हो गया, वो आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो गया। Logarithm function कुछ अलग है, x के जगह y, y के जगह x हमने रिप्रेजेंट किया, तो ये है Logarithm function, ये ये इक्विवेलेंट है, ठीक है, ये इसके इक्विवेलेंट है। तो अब यूजिंग this thing, अब मैं थोड़ी सी ना कुछ प्रॉपर्टी डिस्कस करने वाला हूं, सम सम प्रॉपर्टी। तो पहले ही मैं एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बोलना जा रहा हूं कि log of one to the base a is equals to zero, और a कुछ uh, अपना डिफाइंड है, यानी a greater than zero है, a not equals to one है, ठीक है। तो ये ज़ीरो होता है। इसको हम थोड़ा सा प्रूफ कैसे करेंगे, प्रूफ अगर मुझे करना है थोड़ा सा छोटा प्रूफ, इसको कहते हैं बैक इन्वेलप, Physics में कहते हैं बैक इन्वेलप कैलकुलेशन। तो इसको कैसे करेंगे, मैं ऐसे कहता हूँ कि log of a is one, मुझे नहीं पता है क्या है, x मान लेते हैं। तो मुझे पता है कि इस तरीके से कुछ निकालते हैं हम, ये अपना इसको इस तरीके से एग्जाम में मत ड्रॉ कर लीजिएगा आप, थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, वो टीचर भी परेशान हो जाएगा कि कौन सा मेथड अप्लाई कर रहे हो, गलत Mathematics. तो गलत नहीं, मतलब एक समझाने का एक तरीका है कि इस तरीके से, because confusion बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसको हम कैसे लिखेंगे कि a power x is वन, ठीक है, a power x is one. तो मुझे x की वैल्यू पता करनी है, तो a power how much is one, तो a power हमेशा पता है हमको कि a power ज़ीरो वन होता है, तो x क्या हो गया ज़ीरो, इसीलिए यहाँ पे हमने ज़ीरो लिखा है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, इसको आप लिख लिए होंगे शायद, इसको थोड़ा सा लिख लें इस कॉर्नर में। सेकंड प्रॉपर्टी ये है कि log of a to the base a is one. जो हम लोगों ने पहले फाइव स्क्वायर वाला किया था और मैंने आपको कहा था कि आप आगे पढ़ेंगे वो वाला, जब हम किए थे इस तरीके से लॉग ऑफ फाइव और ये sorry to the base five इस तरीके से था, तो हम लोगों ने उसको वन बोला था। तो इसका रीजनिंग यहाँ से आता है, यानी बेस अगर बेस और ये नंबर सेम हो तो हम क्या कहते हैं इक्वल्स टू वन। तो इसको हम कैसे प्रूफ करेंगे, तो एज यूजुअल हम पहले क्या करेंगे, log of a to the base a is x, ठीक है, और इसको हम जैसे एज यूजुअल ऐसे लेते हैं ना, तो a power x is a. तो मैं बोलूँगा कि x की कौन सी पावर पे ये इक्वल होता है, तो ये जब दोनों इक्वल होगा तो एक्सपोनेंट इक्वल होना चाहिए, यानी a power one तो x is equals to one, तो यहाँ आ गया आपका x is equals to one. तो एक छोटा सा प्रूफ हो गया आपका, तो इसको आप लिख लें, मैं इसको मिटा देता हूँ। अच्छा, आप मुझसे एक बार एक सवाल पूछ सकते हैं, क्वेश्चन एक देखते हैं हम कि why a not equals to one, base one क्यों नहीं हो सकता, ठीक है, इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं, why a is not equals to one. तो सवाल ये है कि why a not equals to one, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा कि मैं अज्यूम कर लूंगा कि ए वन अगर रहे, लेट, ठीक है, लेट कर दूंगा मैं, तो लॉग ऑफ एक्स और ए वन ले लेता हूं is equals to Y. इसका मतलब क्या होता है, one power y is x, है ना, इस तरीके का रहता है ना बेस, और ये हो गया, ये पावर बन जाता है, तो one power y is x, यानी y आपका कुछ भी हो, ठीक है, एक रियल नंबर हो, तो x की वैल्यू क्या होगी, हमेशा वन होगी, यानी y आप रैंडमली कोई भी वैल्यू डालो, x की वैल्यू क्या आएगी, वन, ठीक है, ये मुझे समझ में आ गया। अब क्या करूंगा मैं, एक और चीज बोलता हूं, लेकिन आप जो है ना ऐसा मत कर देना मेरे कि y tend to infinity, तो x is equal, x क्या होगा, तो x is equals to one power infinity, इसको छोड़ देना क्योंकि ये जो है ना इनडिफिनाइट फॉर्म है, इनडिफिनाइट फॉर्म वो आप कहाँ पढ़ेंगे, पिछले लेक्चर में भी थोड़ा सा बताया था इसके बारे में कि वो आप पढ़ेंगे कहाँ, लिमिट्स वाले में पढ़ेंगे। तो इसको y tend to infinity ये वाली चीज़ को छोड़ के बाकी इसकी अगर मैं बात करूं, ठीक है, इसकी बात करूं तो एक एग्जाम्पल मैं लेकर के सॉल्व करता हूं। एग्जाम्पल मैंने इस लेक्चर के पहले ही दिन कहा था कि एक एग्जाम्पल इनफ होता है किसी चीज़ को डिसप्रूव करने के लिए।
ठीक है? और किसी चीज़ को प्रूफ करने के लिए हज़ारों एग्जाम्पल्स कम पड़ जाते हैं, ठीक है? दुनिया में कितनी नेगेटिविटी है देखिए। एग्जाम्पल यहाँ पे मैं एग्जाम्पल लेता हूँ इस वाले इक्वेशन में। मैं y ले लिया, मैं y ले लिया 65 सपोज, ठीक है, y ले लिया 65, तो x क्या आएगा, x is equals to one power sixty five is equals to one, ठीक है। तो log of base 1 और x क्या ले लिया मैंने, ये 1 होगा, is equals to y कितना लिया है 65, यानी y 65 हो तो x 1 आ रहा है, ठीक है, ये तो आ रहा है ना, ये आप भी देख रहे हैं, और मैं y को इन्फिनिटी भी नहीं किया हूँ, तो मेरे लिए सही है वो, ये फॉर्म करेक्ट है कि वन पावर सिक्सटी फाइव लो या वन पावर नाइन्टी नाइन लो, बट वो इन्फिनिटी नहीं होना चाहिए, तो ये करेक्ट है, ठीक है। आपको पता है कि ये क्या होता है। पहली बात तो ये है कि इस, इस पर्टिकुलर चीज में क्या हो जाएगा, log of one to the base one. अब यहाँ पे आप ये मत बोल देना कि log of n to the base n, log of n to the base n वाला तो वो 1 होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि n जो है ना, अगर क्योंकि इस तरीके की चीज़ों के लिए वो डिफाइन नहीं था, वहाँ पे, वहाँ पे भी क्या था, बेस ग्रेटर देन ज़ीरो था और नॉट इक्वल्स टू 1 वाला था, ठीक है। तो अब हम लोग ना दो केस में इसका ग्राफ सॉल्व करेंगे। केस नंबर 1 हम लेंगे जब a क्या हो, ग्रेटर देन 0 हो, लेस देन 1 हो, ठीक है। तो हम इसमें चर्चा कर चुके हैं कि हो सकता है ऐसा। केस 2 वो होगा a, a greater than 1, ठीक है। हमने एक्सपोनेंशियल फंक्शन में भी कुछ इस तरीके से का डिस्कशन किया हुआ है, तो आपके लिए कोई वो बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो ये तो आप देख ही चुके हैं पिछले लेक्चर में एक्सपोनेंशियल फंक्शंस में कि दो तरीके का केस सॉल्व करके मैंने किया था, और तीसरे केस को is equals to 1 पे बताया था कि ग्राफ कांस्टेंट आ रहा है। और यहाँ पे भी मैंने थोड़ा डिस्कशन कर लिया ए is equals to 1 पे कि क्या होगा, आपको थोड़ा रीजनिंग भी दे दिया, अगर पसंद आया तो उसको आप नोट कर सकते हैं, और थोड़ा अगर आप में से किसी को ऐसा लगा कि वो रीजनिंग सही नहीं है तो आप कमेंट में बता भी सकते हैं अपने, अपने रीजन के साथ कि वो रीजनिंग क्यों सही नहीं है, ठीक है। तो मुझे अच्छा लगेगा।
तो बेसिकली बेसिकली जितने भी एग्ज़ाम्स हैं बेसिकली जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है या फिर इन जनरल कोई भी एग्जामिनेशन जो आपको रिक्रूट करता है कि आइए आप हमारे पास, हम आपको प्रवेश देंगे तो वो चाहता है कि आपका रीजनिंग काफ़ी अच्छा हो कि आप क्या समझते हैं उस चीज़ से वो बहुत मैटर करता है। ठीक है? आपकी अंडरस्टैंडिंग एक्चुअली मैटर करती है बहुत ज़्यादा। आप क्या समझते हैं? तो y is equals to ये this thing तो इसमें हम लोग इसका केस डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है? और ये case two a greater than one के लिए और ए ग्रेटर देन वन ये वाला केस हम डिस्कस करेंगे। तो मैं लेट कर देता हूँ कि let a is equals to half ठीक है? तो हाफ़ ले लेता हूँ तो y क्या हो जाएगा? इक्वल्स टू लॉग हाफ़ और ये x, ठीक है? तो एक्चुअली क्या हो जाएगा? One upon two power y is equals to x यानी one upon two power y is x और अपने को पता है two power minus y is x यही है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा दिमाग में रखें और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ two power minus y is x थोड़ा सा काम आएगा ये चीज़ जब हम वैल्यूज पुट करेंगे तो। तो इस चीज़ को आप देख लें, ये स्टेप वाइज लिखा हुआ है, इसको आप देख लें या लिख लें साइड में। तो मैं अब करूँगा क्या? ए वन अपॉइंट टू के लिए, ठीक है? तो इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ से। तो मैं x की वैल्यूज देखता हूँ और y की वैल्यूज देखता हूँ, ठीक है? सबसे पहले तो मेरी आदत है कि x zero देखता हूँ मैं हमेशा तो x equals to zero लिख सकता हूँ मैं? नहीं, लॉग के लिए नहीं लिख सकता हूँ। लेकिन मैं ऐसा करता हूँ कि एक्सटेंड करा दूँ ज़ीरो को तो इसका मतलब one upon two power y tends to zero equation है। ये कब टेन टू ज़ीरो होगा? जब two power y tends to infinity, ठीक है? तो y basically tend to infinity. तो x जब टेंड करेगा ज़ीरो को तो y tend करेगा इन्फिनिटी को, और ज़ीरो नॉट इंक्लूडेड है, ठीक है? मैं इसलिए टेंड वाला लगा दिया है, ये नॉट इंक्लूडेड है और ये भी ऑफकोर्स नॉट इंक्लूडेड है। तो y infinity को अप्रोच करेगा, इससे मुझे एक वैल्यू मिल गई। दूसरा क्या करूँगा मैं, अगर x, y की वैल्यू अगर मैं ज़ीरो रखता हूँ, ठीक है, तो y की वैल्यू अगर मैं ज़ीरो रखता हूँ तो x क्या होगा, तो x will be two power zero which is one, तो वन। तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ इस इस पॉइंट का मतलब क्या हुआ? इसको पॉइंट का मतलब क्या हुआ कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि अगर ये वाई एक्सिस है, ठीक है, और y को मैंने ज़ीरो माना है, यानी पॉइंट इधर आ गया। पॉइंट जब इधर आ गया, इस तरीके से अगर मैं समझूँ तो पॉइंट जब इधर आ गया और x, y zero रखने पे x की कुछ वैल्यू आ रही है, यानी वो पॉइंट x axis को कट करेगा, यानी उस वो लाइन x axis को कट करेगा। क्यों? क्योंकि y तो आपका ज़ीरो है, ठीक है, और x axis में आप थोड़ा सा कुछ वैल्यू है, जैसे कि वन है, तो मैं x axis में वन यहाँ पे पहुँचता हूँ, तो that means कि y zero one है, तो यहाँ पे एक पॉइंट मिल गया मुझे, यानी कोई भी कर्व अगर ऐसा आता रहेगा तो वो कट करेगा यहाँ पर से। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि कट करेगा, या फिर एक और चीज़ कह सकते हैं, कट नहीं करेगा तो टच करेगा, टच या कट दी क्या करेगा, वाई एक्सिस, ठीक है। ये हो गया एक रीजनिंग। अब नेक्स्ट क्या है, मैं अगर y को टेंड करा दूं माइनस इन्फिनिटी पे, तो two power minus of minus infinity is equals to x, ठीक है, एक रीजनिंग। तो minus of minus infinity is two power infinity is x, ठीक है। तो ये बेसिकली ये इन्फिनिटी हो गया, ये पर्टिकुलर टर्म इन्फिनिटी हो गया, तो x tends to infinity, ये भी एक रीजनिंग आप दे सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स, इसीलिए जो है ना Logarithm में जो है ना लोगों को ग्राफ वगैरह में दिक्कत होती है, क्योंकि वो इस तरीके से नहीं करते हैं, जबकि आपको ट्राई करना चाहिए करने का, कि मतलब पुट करके वैल्यूज़ को समझने का, क्योंकि it's all about यही ना, Logarithm का ग्राफ अगर आपको कहीं भी सवाल में भी आया तो करना क्या है, आपको वैल्यूज पुट करके चेक करना है बेसिकली, बहुत सारी जगह। इवन ग्राफ का जो प्रॉब्लम आता है इसी तरह आप चेक करते हैं, जीरो पे पुट किया तो आपको समझ में आएगा अच्छा जीरो पे पुट किया यानी यहाँ पे जा रहा है, इन्फिनिटी पे पुट किया अच्छा वहाँ पे जा रहा है, इन्फिनिटी पे पुट किया वाई तो एक्स जीरो के टेंड कर रहा है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो अब मुझे एक चीज़ देख के क्या समझ में आ रहा है, आप छोटे लेवल की बात करेंगे, नॉर्मल लेवल की, आम इंसान की तरह। ये तो एक क्वाड्रेंट नंबर वन में आ गया, और ये क्या हो गया, क्वाड्रेंट नंबर टू की भी बात आ गई, नहीं नहीं टू की नहीं बात आई। तो ये अगर क्वाड्रेंट में बना लूँ, क्योंकि मैं इसी तरीके से बताता हूँ ग्राफ को, तो ये पॉजिटिव पॉजिटिव, ठीक है, मतलब ये ये दोनों ओरिजिन है, ये पॉजिटिव है, यानी ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गया अपने को, ठीक है। ये क्या है, प्लस और माइनस, तो प्लस और माइनस कहाँ पे होता है, यानी x plus है और ये माइनस है, तो ये वाले क्वाड्रेंट में आ गया, बाकी सब क्वाड्रेंट में नहीं आएगा, मतलब ग्राफ आपका इधर नहीं आएगा, और आपको भी पता है कि x negative नहीं होगा तो इधर नहीं आएगा, तो इसको आप मिटा दीजिए। ये हो गया सीधी बात, इतना ही ग्राफ बनाना है मुझे। अब मैं ग्राफ बनाता हूँ।
ठीक है, ये ग्राफ है। और मैंने तीन ही पॉइंट लिया है क्योंकि मैं पॉइंट्स लेने में बड़ा कंजूस हूँ और कम कम ही लेता हूँ पॉइंट्स। तो x tends to zero और y tends to infinity, ठीक है, तो इसको कैसे बनाएंगे, y और ये x। और ग्राफ बनाने की बहुत सारी चीज़ें आपको बताया मैंने कि जितना भी हो सके हम समझे कि कैसे ग्राफ बनाना है, इसको छोटा करना है कि इसको बड़ा करना है। ये आपको अभी थोड़ा सा लग रहा होगा क्या बात कर रहा है ये, ये सामने वाला इंसान, मगर ये मैटर करता है क्योंकि आप जब इस तरीके से कभी बना लेते हो अपने मन से और ज़रूरत पड़ती है इस तरीके का बनाने का और नीचे में थोड़ा सा ही चाहिए मेरे को, तो वो ना प्रॉब्लम कर जाता है यार बाद में। ठीक है, छोटी सी चीज़ है बट थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि मुझे कैसा दिखेगा ग्राफ, ये बहुत आइडिया होना चाहिए। तो आइडिया इससे क्या मिला मुझे, एक्स वन वाई ज़ीरो, यानी मेरे को कुछ ज़्यादा नहीं करना है एक्स के लिए, तो इससे इधर वाई को इन्फिनिटी टेंड कराना है अपने को, तो थोड़ा सा स्पेस ऊपर में दे देते हैं ज़्यादा और इसको थोड़ा सा स्पेस नीचे में दे देते हैं, इक्वल स्पेस का भी चलेगा इसमें। ठीक है, तो यहाँ पे इक्वल स्पेस चल जाएगा। वहाँ पे नहीं चलता था, याद कीजिए कहाँ पर की बात कर रहा हूँ मैं, जहाँ पे x की वैल्यू पुट करो एक्सपोनेंशियल फंक्शन में और केस सेम था, तो उसमें अपने को वन बड़ा करना था, ठीक है, ज़ीरो टू वन, वन बड़ा करना था, बाकी चीज़ों को नहीं देखना था हमको, तो उसी में हाफ वन बाई फोर ये सब आ गया था, तो ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो ज़ीरो पे ये चीज़ नहीं है तो मैं इसको ऐसा बना लेता हूँ, आप इसको मत बनाइए, मैं इसको एक आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बना रहा हूँ। तो x tends to zero, y tends to infinity छोड़िए, मैं आसान वाला पॉइंट लेता हूँ। एक्स वन है तो वाई ज़ीरो है, तो एक्स वन है, अगर एक्स वन है तो वाई ज़ीरो है, तो ये मेरा एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट मिला जिसको हम कह सकते हैं। तो यहाँ पे वाई ज़ीरो है और एक्स वन है, ठीक है। एक्स ज़ीरो को अप्रोच करेगा तो वाई इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, तो इस तरीके का वो ग्राफ किस तरीके का बनेगा। अच्छा, एक और चीज़, अब मुझे थोड़ा सा आइडिया चाहिए कि ये ग्राफ इस तरीके का होगा या किस तरीके का होगा, मतलब मुझे थोड़ा सा आइडिया चाहिए, इस तरीके से जाके इस तरीके का होगा या इस तरीके का होगा, या मुझे एक और चीज़ पता करनी ऐसे होगा, मतलब अलग-अलग हो सकता है। तो मुझे कैसे पता चलेगा कि इसका कर्व एग्जैक्टली कैसा दिखेगा, क्योंकि इन्फिनिटी को अलग-अलग तरीके से अप्रोच कर सकता है कोई भी ग्राफ। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग में लगाता हूँ। ए को मैं हाफ़ है, ठीक है। तो x को भी मैं हाफ़ लिख दूं क्या, और डिफाइन भी है x, ठीक है, x greater than zero होना चाहिए। तो क्या आ जाएगा अपने को, log हाफ और हाफ, तो ये आ जाएगा अपना y वाला थिंग क्या आ जाएगा वन, ठीक है। Log a to the base a is one, same base same number तो वन होता है। तो यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, x को क्या डाला है आपने हाफ, तो y मिल रहा है वन। तो x को मैं यहाँ पे लेता हूँ हाफ, तो y मुझे मिलता है वन, तो एक पॉइंट मुझे ठीक है मिल गया। तो अब मैं आसानी से जो है ना इसको ऐसे जोड़ूंगा, थोड़ा सा इस तरीके का आया, और ये मैं इन्फिनिटी को, तो ये देख के मुझे लग रहा है कि ये सही लिख किया मैंने, x tends to zero y tends to infinity, यानी थोड़ा सा भी x पीछे गया y तो बवाल कर देगा, ठीक है। यही मतलब हुआ कि x थोड़ा सा पीछे जाता है y एकदम देखो उठ जाता है। X one से हाफ पे गया है तो देखो y, y यानी x half चला है तो y one चल गया है। इसी तरीके से आप आगे भी देख सकते हैं कि और, और सारे नंबर के लिए भी चेक कर सकते हैं कि ये इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, यानी छोटे से डिस्टेंस में ये कितना चल गया भाई। ये भी मतलब एक आइडिया आप खुद से डेवलप कर सकते हैं। और वन पे ज़ीरो आ गया, और इन्फिनिटी पे, अच्छा ये हाफ पे वन भी मैंने कर दिया, ये पॉइंट भी कर दिया मैंने, ज़ीरो पे इन्फिनिटी हो गया है, ये पॉइंट भी हो गया। अब इन्फिनिटी पे माइनस x tends to infinity, तो x infinity को अप्रोच करेगा तो y infinity को अप्रोच करेगा, तो ये बेसिकली इस तरीके का कर्व आ जाएगा, यानी x infinity को अप्रोच कर रहा है तो y क्या हो रहा है, माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है। तो कुछ इस तरीके का ग्राफ आपको मिल गया। तो ये है आपका log x to the base a का ग्राफ, और बेस क्या है, जीरो और वन के बीच में है, यानी हाफ मैंने लिया या वन बाई थ्री भी आप लेके चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके का नेचर शो करेगा, ठीक है। अब जो है ना इसकी domain और range की चर्चा करेंगे। एक और चीज़ आपसे अब मैं पूछूं कि a को मैं लेस देन वन ले लिया, ठीक है, ले लिया मैं a less than one ले लिया और ग्रेटर देन ज़ीरो ले लिया, तो मैं आपसे पूछूंगा कि log a to the base, sorry log zero to the base half, ये वाले सवाल में क्या होगा। क्वेश्चन है कि log half ये ज़ीरो क्या होगा। तो मैंने पिछली बार कहा था माइनस इन्फिनिटी, लेकिन वो दूसरे ग्राफ के लिए, इस ग्राफ के लिए माइनस इन्फिनिटी नहीं होगा। इस ग्राफ के लिए ज़ीरो पे जब अप्रोच करेगा तो ये इन्फिनिटी पे अप्रोच कर रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेंड्स टू प्लस इन्फिनिटी, इसीलिए ज़ीरो नहीं होना चाहिए ग्राफ। आपको बताया था मैंने कि ज़ीरो नहीं होगा, ए ज़ीरो नहीं होगा, ए ज़ीरो इसलिए नहीं होगा। तो अब domain और range की बात करेंगे। अब आसान वाला टाइम आ गया।
Domain, domain क्या है, यानी x की आप कौन-कौन सी वैल्यू डाल सकते हैं। तो मैंने उस, उस टेबल को आपने लिखा होगा शायद, या आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए कुछ ऐसा पीछे करके। तो x को जब हम टेंड कराते हैं ज़ीरो की तरफ, तो y किधर करता है टेंड, इन्फिनिटी की तरफ, ठीक है, यही चीज़ है ना। हाँ, तो x zero की तरफ टेंड करता है तो y infinity की तरफ टेंड करता है। तो domain में क्या है कि आप x की वैल्यू क्या-क्या पुट कर सकते हो, यानी आप क्या इस फंक्शन में पुट करोगे ये बहुत मैटर है। क्या-क्या आप पुट करने के लिए, ये हो, फ्री हो, क्या-क्या पुट करने के लिए आप इंडिपेंडेंट हो। तो x को equals to, x should not equals to zero, ठीक है, ज़ीरो तो नहीं होगा, हाँ x approach कर सकता है ज़ीरो से को, ठीक है। तो एक चीज़ मुझे मिल गया, ये बाउंडेशन मुझे मिल गया, क्या नहीं कर सकते हैं हम, ये मुझे मिल गया। और बाकी चीज़ क्या आपको माइनस इन्फिनिटी हो सकता है x, तो x तो नेगेटिव नहीं हो सकता, log of negative is not possible. तो x क्या हो सकता है, not minus infinity, मतलब वो समझ जाइए आप कि नेगेटिव इन्फिनिटी की तो बात ही नहीं हो रही है। तो यहाँ से ज़ीरो से यहाँ बढ़ेगा कुछ, कहीं कहाँ बढ़ेगा वो देखते हैं। ये तो मुझे मिल गया जो not included है, कहाँ बढ़ेगा, तो x कहाँ बढ़ रहा है, अब देख रहे हैं x infinity तक जा रहा है, x infinity तक जा रहा है तो y minus infinity जा रहा है, यानी x zero से अप्रोच करने इधर से इस तरह जा सकता है x, तो zero to infinity plus infinity तक। तो इसको domain क्या होगा, ज़ीरो टू इन्फिनिटी। जो, जो पहले से लेक्चर देख रहे हैं उनको पता होगा कि ये ओपन इंटरवल है, और ऐसे भी जो Mathematics पढ़े हुए हैं थोड़ा सा भी तो उनको पता होगा कि ओपन इंटरवल है, यानी ज़ीरो not included, infinity को इंक्लूड नहीं कर सकते। इसका रीजनिंग में मैं दिया हूँ पिछले लेक्चर्स में एक्सपोनेंशियल फंक्शन वाले में, तो क्यों नहीं कर सकते, उसमें फिलोसॉफिकल रीज़न भी दिया है और ऐसे भी। तो इन्फिनिटी हम इंक्लूड नहीं करेंगे, ओपन इंटरवल हो गया और ये ज़ीरो not included, तो ये हो गया domain. Range क्या हुआ, range क्या हुआ, तो आप एक चीज़ देख रहे हैं कि y plus Y axis में भी ग्राफ है, माइनस वाई एक्सिस में भी ग्राफ है, यानी प्लस वाले में भी ग्राफ है, माइनस में भी, ऊपर में भी ग्राफ है, नीचे में। एक तो पता चल गया कि नेगेटिव और पॉजिटिव सारी वैल्यू range में आएगी, यानी आउटपुट हमको नेगेटिव पॉजिटिव दोनों मिल रहा है। इसीलिए, इसीलिए आप log of, log of something यानी माइनस टू स्क्वायर अगर करें, सॉरी, इसीलिए आप log of, log of something, uh, of base, uh, something, ठीक है, something dash can be negative, यानी y जो है ना आपको नेगेटिव मिल सकता है बट x नहीं। डालोगे आप नेगेटिव नहीं, लेकिन वो मिल सकता है। कैसे मिल सकता है? एक रीजनिंग मैं देता हूँ आपको। लॉग ऑफ मान लिया कि base a है तो वन अपॉन आपने लिख लिया टू, ठीक है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, log a, ये टू इनवर्स लिख सकता हूँ उसको, ठीक है। तो ये क्या हो गया, माइनस, ये, ये यहाँ चला आता है, माइनस log a और ये टू हो गया, तो यानी माइनस ऑफ log टू आ गया, और बेस कुछ भी हो log e रख दो, e रख दो a को, तो यानी नेगेटिव प्रोडक्ट नेगेटिव पॉसिबल है बट इनपुट नेगेटिव पॉसिबल नहीं है। ये चीज़ आप जान लीजिए। कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है, नए नए जो पढ़ते हैं बच्चे एक्साइटेड रहते हैं कि नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता, ये तो एकदम मॉड जैसा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअली मॉड में भी एक्स नेगेटिव हो सकता है, ठीक है। तो एक्स नेगेटिव हो सकता है बट वाई नेगेटिव नहीं होगा। यहाँ क्या है कि एक्स नेगेटिव नहीं होगा बट वाई नेगेटिव हो सकता है, ये आप ध्यान रखें। ये मैं दिखाया भी हूँ कैसे होगा, क्योंकि मतलब कोई भी बात हम बोलते हैं क्योंकि हम ये नहीं पढ़ रहे हैं, क्या कहते हैं, कोई फिलॉसफी या फिर कोई हिंदी की कविता इस तरीके, क्योंकि मुझे कविता में काफ़ी रुचि है तो इसीलिए मैं कविता कविता कहता रहता हूँ। तो हिंदी की कविता या कुछ ऐसा नहीं पढ़ रहे हैं कि रीजनिंग वगैरह आप नहीं देंगे। जो भी शब्द आप बोलते हैं उसका रीजनिंग आपको अच्छे से देना पड़ता है कि क्यों है, क्या है, क्यों है, क्यों नहीं है, ठीक है। इवन हिंदी की कविता में भी रीजनिंग होता है। range जो होता है क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, ठीक है। तो बेसिकली range हमारा पूरा आ रहा है, इन्फिनिटी तक जा रहा है y और माइनस इन्फिनिटी तक जा रहा है, तो क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी। ये लिखेंगे हमारे क्लास के टॉपर बच्चे, और हम लोग जैसे आम आदमी जैसे हम हैं वो लिखेंगे रियल नंबर लिमिटेड, आसानी से कौन याद रखेगा इसको, ठीक है। तो ऑल रियल नंबर्स पॉसिबल, तो ये दोनों चीज़ हो गया। तो ये range, सॉरी आप लिख लिए होंगे इसको पीछे करके, तो ये range और domain हो गया इस चीज़ के लिए। अब हम नेक्स्ट जो है ना केस करेंगे ए ग्रेटर देन वन के लिए। अच्छा, एक और ख़ास बात कि अगर मैं इस चीज़ में इस, इसके अंदर कि ए को मैं ई मान लूँ, जो कि होता है अप्रॉक्सीमेटली 2.71, ये नेचुरल, तो ये बन जाएगा log e x and this is called equals to L N x, ठीक है। या फिर हम कभी-कभी इसको log x भी करके लिख देते हैं, ठीक है, log x भी करके दे, यानी इस तरीके से लिखा रहा है तो समझ रहे हो कि एल एन वाला है। और जनरली जो आप इंटीग्रेशन करेंगे आने वाले टाइम में तो एल एन लेंगे आप, ताकि ई पावर समथिंग आए। तो ये आप जान लीजिए ई इज नेचुरल लॉग हो गया, इसको कहते हैं नेचुरल लॉग। जब बेस आप ई रख दो तो नेचुरल लॉग, बस, और कोई बड़ा कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर। तो केस टू करेंगे। तो केस टू में क्या है कि ए ग्रेटर देन वन है, बहुत सिंपल है और ए एक रियल नंबर है। तो अपने, अपन ने जान लिया है कि log of x to the base a is y is approx equivalent to a power y is x और मैंने आपको, ठीक है, ये हो गया। और इसको मैंने एक तरीका बताया है कि इसको आप बेस ले लो, बेस तो है ही है, और इसके ये y को पावर ले लो। तो इस तरीके का मैंने एक बनाया था आपको, वो मैं हमेशा नहीं बनाऊंगा क्योंकि कुछ लोग अगर आएंगे तो मुझ पर बहुत सारा टिप्पणी कर देंगे कि इस तरीके से क्यों बता रहे हो बच्चों को। लेकिन आ, कोई बात नहीं, समझने के लिए कोई बुरी बात नहीं है। इसको ऐसे एक तरीके का हर चीज़ का ट्रिक होता है, वो एक ट्रिक समझ लीजिए आसानी से। मुझे तो ये अच्छा लगा कि ये बेस तो ऑलरेडी है, तो base power y is x सीधे लिख देने का, ठीक है। तो अब क्या है कि इसके बारे में सारी चीज़ तो हम डिफाइन कर ही चुके हैं, अब आसानी से इसका ग्राफ बना सकते हैं, ठीक है। तो ए क्या है, ग्रेटर देन वन है, ठीक है, ए ग्रेटर देन वन है, तो x हो गया और y हो गया, ठीक है। तो मैं एक्चुअली ना चीज़ों को समझूंगा इससे, इसमें तो मुझे ज़्यादा पता नहीं है, इससे समझूंगा मैं क्योंकि इक्विवेलेंट है वो दोनों। तो मैं x is equals to a power y ले रहा हूँ, ठीक है। तो x को अगर मैं टेंड करा दूँ ज़ीरो को, x को टेंड करा दूँ ज़ीरो को, तो a power y भी क्या होगा, टेंड करेगा ज़ीरो को, ठीक है। इक्वल है ना, x is equals to, मैं ऐसे साइन कर क्या रीजन दूंगा, x is equals to a power y, ठीक है। तो ये हो गया। और ये कब ज़ीरो होगा, ये कब ज़ीरो होगा, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि वन अपॉन इन्फिनिटी क्या होता है, वो ज़ीरो होता है, टेन टू ज़ीरो होता है। तो यानी मैं ऐसा कहूँ कि a power minus infinity zero होगा तो चलेगा आप, क्योंकि ये बेसिकली क्या हो जाएगा, one upon a power infinity, और ए पावर इन्फिनिटी इन्फिनिटी होगा, ये टेंड करेगा ज़ीरो को, वन अपॉन इन्फिनिटी हो गया बेसिकली ये, ठीक है। तो ये टेंड करेगा ज़ीरो को। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो x tends to zero तो y tends to क्या होगा, कहाँ क्या देखा था हमने, हाँ, तो y क्या होगा, माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। या ये नहीं समझ में आया तो एक और तरीका बताता हूँ। चूंकि आप इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी देखे होगे तो x is equals to a power y, as y tends to minus infinity, ठीक है, तो x is equals to a power minus infinity, इसको लिख सकते हो one upon a power infinity, और ये अप्रोच करेगा, मतलब ये इसको हम क्या लिख सकते हैं, इन्फिनिटी, ए पावर इन्फिनिटी यानी रियल नंबर पावर, ठीक है, और ये ज़ीरो होगा, ए वन नहीं होना चाहिए यहाँ पे। यहाँ यहाँ पे भी मुझे एक चीज़ मिल गया रीजनिंग कि यहाँ पे ये वैल्यू पाने के लिए ए वन नहीं होना चाहिए, क्योंकि वन पावर इन्फिनिटी क्या हो जाता है, इनडिफाइनाइट फॉर्म। वाओ, Mathematics की ये ब्यूटी है कि आपको कहीं से कुछ ना आता हो तो वो खुद ही बता देता है कि इसलिए नहीं आ रहा था आपको।
ठीक है, तो ये ज़ीरो हो गया। तो अब नेक्स्ट वैल्यूज क्या देखेंगे हम, नेक्स्ट, नेक्स्ट एक आसान वैल्यू देखेंगे। तो ये एक्सपोनेंट वाला है, तो अपने को एक चीज़ तो सिंपल हो गया कि y ज़ीरो जब होगा तो x हो जाएगा वन। तो एक मुझे मिल गया कि y ज़ीरो होगा तो x one हो जाएगा। तो इसका क्या मतलब होता है, x axis को कट करेगा, ठीक है। इसका मतलब होता है x, क्योंकि y पे तो है नहीं कुछ, दोबारा से बताऊंगा मैं, y पे तो है नहीं कुछ, तो इधर y x है, x पे कुछ वैल्यू है, तो यहाँ पे कट करेगा, वो पॉइंट आ जाएगा, x axis को पे वो पॉइंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्या करते हैं, अब क्या बचा है, ज़ीरो बच गया, वन बच गया, इन्फिनिटी अगर मैं डाल देता हूँ, x tends to infinity, तो x infinity को अप्रोच करेगा तो a power y क्या होगा, इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा, ठीक है। तो a power what approaches infinity, तो a power infinity approaches infinity, तो y क्या होगा, इन्फिनिटी होगा। ये समझ में आ रहा है आपको? तो y भी इन्फिनिटी होगा, ठीक है। तो x infinity तो y infinity, और आप पूछेंगे x minus infinity, तो माइनस में तो डिफाइन ही नहीं है लॉग, ठीक है। तो बस इतना ही, ये तीन पॉइंट है। अब इसको मैं, तो a greater than one है ना, तो मैं अभी के लिए a को कुछ वैल्यू देना चाहता हूँ आसानी के लिए, तो मैं a को e value दे देता हूँ, e, ठीक है। आपने नेचुरल लॉग पढ़ा, इसका नेचुरल लॉग का भी अपना काम हो जाएगा और नॉर्मल भी हो जाएगा। तो ये होता है अप्रॉक्सीमेटली 2.71, तो सही है, ग्रेटर देन वन में के लिए डिफाइन है वो, ठीक है। लॉग ऑफ ई और यहाँ पे x में मैं डाल देता हूँ e, तो ये क्या हो जाएगा वन, यानी x, x जब e होता है तो y होता है वन, e तो वन हो गया, ठीक है। तो ये मुझे मिल गया, इतना इनफ है। ग्राफ देख के मुझे कुछ देखना है, ज़ीरो वन इन्फिनिटी ई, ठीक है। तो इतना पता चल गया कि ये क्वाड्रेंट में कुछ नहीं होगा, तो इसमें ही सब कुछ होगा, ठीक है। तो पहले आसान वाले पॉइंट ले लेता हूँ। X वन है तो y zero है, x को मैं वन ले लेता हूँ तो y अपना ज़ीरो को अप्रोच ये है, तो ये एक पॉइंट मुझे मिल गया वन कॉमा ज़ीरो, ठीक है, वन कॉमा ज़ीरो मुझे एक पॉइंट मिल गया। नेक्स्ट क्या है, ज़ीरो इन्फिनिटी, आसान वाला पहले लेते हैं, ई है तो वन मिला, यानी एक्स ई है तो यहाँ पे टू अगर होगा तो यहाँ पे टू पॉइंट सेवन होगा, टू पॉइंट सेवन वन, और ई क्या है फिर वन हो जाएगा, तो ई वन यहाँ पे है, ठीक है, तो ये अपने को पॉइंट मिल गया one comma e, sorry e comma one, ये मुझे मिल गया। ठीक है, ये पॉइंट मुझे मिल गया है। तो ये पॉइंट मिल गया तो हम मिला देते हैं इसको ऐसे। और, अ, x tends to, y tends to minus infinity पे x zero अप्रोच करता है, तो यानी x को मैं अगर ज़ीरो अप्रोच कराऊं, x इधर जाए अगर, तो y क्या हो रहा है, इन माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है इस तरीके से। तो ये माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है और x क्या हो रहा है, ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है। ये ग्राफ बन गया। दूसरा क्या है, इन्फिनिटी इन्फिनिटी वाला, तो x, तो मैं अप्रोक्सीमेटली थोड़ा सा ऐसा बनाता हूँ कर इस तरीके का बनेगा, यानी x इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है तो y क्या हो रहा है, ऊपर से y इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है। तो ये आपका ग्राफ हो गया log x to the base b या फिर base a का ये ग्राफ है, और a ग्रेटर देन वन के लिए वैलिड है, यानी कोई भी आप a की वैल्यू लिखो जो ग्रेटर देन वन हो, वो सब का ग्राफ ऐसा ही आएगा। अब domain और range देखते हैं। तो domain क्या होगा, domain मतलब x की क्या क्या वैल्यूज आप पुट कर सकते हैं। तो x की क्या क्या वैल्यू आप पुट कर सकते हैं, जीरो नहीं कर सकते, टेंस टू, जब जीरो टेंड करेगा तो माइनस इन्फिनिटी पे हो रहा है, तो जीरो नहीं कर सकते but x tends to zero कर सकते हैं। ठीक है, तो अपने को एक आइडिया मिल गया कि ओपन इंटरवल जीरो का आ गया अपने मुझे। और x क्या हो सकता है, तो इधर की तरफ आप जब वो ऑब्जर्वेशन ग्राफ देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि x इन्फिनिटी को भी अप्रोच कर रहा है। यहाँ पे देखें ना, x इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है तो y इन्फिनिटी को, तो इन्फिनिटी, इसके आगे कुछ होता ही नहीं है। तो domain क्या होगा, और domain क्या है, जीरो। और अभी जिसने डायरेक्ट ये वाला वीडियो देखा है उसको कह दूं कि domain होता है जो भी इनपुट आप x में, यानी x जो भी चीज़, जो भी आप इनपुट कर सको x के अंदर, वो डिफाइंड चीज़ है। तो नेगेटिव तो कर नहीं सकते x के अंदर, तो नॉट इंक्लूडेड। और range क्या होता है, आउटपुट, क्या मुझे y की वैल्यू मिली, तो अपने को पता है कि दो क्वाड्रेंट प्लस माइनस, इसका मतलब इधर इधर, ठीक है। तो ग्राफ माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, ठीक है, मुझे एक चीज मिल गया, यानी माइनस इन्फिनिटी मुझे मिल गया। ग्राफ इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, यानी y minus infinity to infinity सबको अप्रोच कर रहा है, माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी। और इसको हम क्या कर सकते हैं, ऑल रियल नंबर, सारे रियल नंबर होंगे। तो ये हुआ domain और ये range, ये हो गया आपको Logarithmic function ख़त्म। और इसी के साथ ऑलमोस्ट सारे फंक्शंस ख़त्म हो जाते हैं। और नेक्स्ट हम लोग लिमिट्स के बारे में बात करेंगे और डेरिवेटिव, फिर इंटीग्रल्स, उसके साथ ये कोर्स ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको और पिछले कोर्सेज देखने, पिछले लेक्चर्स देखने, तो उसको आप Mathematics for Physics वाले playlist में आप देख सकते हैं।
और अपने हिसाब से जो भी आपको चीज़ें नहीं आता है या फिर जो आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है उस चीज़ को देखें। मैंने लेक्चर्स को ऐसा बनाया है कि इंडिपेंडेंट ऑफ अदर्स। एक्चुअली मैं सारे लेक्चर में सारी बातें कह देता हूँ ताकि बच्चों को ज़्यादा दिक्कत नहीं हो, पुराने लेक्चर्स नहीं लिए हैं तो भी। तो अगर आपको ये चैनल सही लगा हो तो आपको उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं नोटिफिकेशंस पाने के लिए। और Mathematics फॉर Physics ख़त्म होने के बाद हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से शुरू करेंगे, यानी Physics का स्टार्ट करेंगे पोर्शन। ये बेसिकली बहुत सारे लोग कह रहे होंगे ये कौन सा कोर्स है Mathematics फॉर Physics, तो ये हर लोगों को ध्यान में देते हुए कि जिनका मैथमेटिक्स, हर कोई व्यक्ति का मैथमेटिक्स बहुत अच्छा नहीं होता है, बहुत लोग तो इलेवन ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स भी नहीं लेते हैं, तो क्या उनको अधिकार नहीं है Physics पढ़ने का? बिल्कुल है अधिकार, और बहुत अच्छा कर सकते हैं Physics में, इवन वो साइंटिस्ट बन सकते हैं, रिसर्चर बन सकते हैं। तो ये चीज़ की वो व्यक्ति जो मैथमेटिक्स नहीं पढ़ा इलेवन ट्वेल्थ में वो ना करे, तो मतलब मैं उसको ना थोड़ा लेवल में लाना चाहता हूँ सब बच्चों को जो नहीं भी पढ़ा और जो पढ़ा। और भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो जानना चाहते हैं Physics, उनके लिए भी ये कोर्स है। साथ साथ जो नॉर्मल बच्चे जो पढ़ रहे हैं Physics और मैथमेटिक्स, उनको भी बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आती है, प्रॉब्लम होती है। तो इस कोर्स में मैंने मैथमेटिक्स का कोई भी ऐसा कंसेप्ट पूरा नहीं पढ़ाया हो ऐसा नहीं है, सारा कंसेप्ट जो भी मैंने पढ़ाया है वो पूरा कंप्लीट पढ़ाया है, तो इसीलिए आपको मैथमेटिक्स में भी पूरा हेल्प मिलेगा इसका। Thank you so much.